नमस्कार। जीवन में एक बात हमेशा ध्यान रखना, लड़का हो या लड़की, प्यार करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन प्यार के पीछे अपने करियर को बलिदान देना यह सबसे बड़ी मूर्खता है लड़के और लड़कियों की। अगर आप अपने प्यार के पीछे अपने करियर का बलिदान कर रहे हो ना, तो यह आपकी सबसे बड़ी जीवन की गलती होगी। अगर आप अभी 20 से 30 साल की उम्र में अपने करियर पर ध्यान नहीं दोगे ना, वह गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के चक्कर में पड़े रहोगे ना, तो 30 साल बाद, 35 साल बाद आप पछताओगे। 20 और 30 साल के बीच की यही एक उम्र होती है करियर बनाने की, अपने आप को सेटल करने की। अगर इस वक्त आपने अपने आप को कंट्रोल कर लिया ना इस चीज से, तो इन फ्यूचर में आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी होगी। और अगर इस एज में अगर आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड और प्यार के चक्कर में पड़ गए ना, तो आपकी आर्थिक स्थिति ऐसी होगी ना, आप सोच भी नहीं सकते। और एक बात हमेशा ध्यान रखना, किसी विद्वान ने कहा है, जब गरीबी दरवाजे से अंदर आती है ना, तो प्यार खिड़की से बाहर निकल जाता है। एक बात हमेशा ध्यान रखना, पारिवारिक स्थिति, आप पति पत्नी या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के बीच में कितना ही प्यार क्यों ना हो, अगर आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत नहीं है ना, तो चंद दिनों में आपका वो प्यार गायब हो जाएगा। प्यार कभी भी, प्यार और गरीबी साथ साथ नहीं चलते हैं, ये एक बात हमेशा ध्यान रखना। एक सर्वे हुआ था लेटेस्ट कि 90% घरों में आर्थिक स्थिति के कारण रिश्ते सामान्य नहीं होते हैं। अगर आपकी आर्थिक स्थिति सही होगी ना, तो आपके मां, आपके बाप, आपकी पत्नी, आपके पुत्र, आपकी बेटी, आपके समाज में वैल्यू सब करेंगे। और अगर आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर हुई ना, तो समाज की बात तो छोड़ दीजिए, आपके घर में भी आपकी इज्जत नहीं होगी। इसीलिए सबसे पहले अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत करें, न कि प्यार के पीछे अपने करियर को बलिदान कर दें। यह बात अभी आपको समझ में नहीं आएगी, आप यंग हो, आपकी उम्र 20 से 30 साल के बीच में है, यह बात अभी आपको समझ में नहीं आएगी। जब आप 30 के बाद में बड़ी बड़ी कंपनियों के पास में, बड़ी बड़ी ऑफिसों में जब ठोकर खाओगे ना, तब आपको पता चलेगा कि मैंने अपना समय गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के प्यार के चक्कर में ऐसे ही वेस्ट कर दिया। तब आपको रियलाइज होगा।
लड़के लड़कियां क्या करती हैं, घर से दूर पढ़ने के लिए जाती है किसी बड़े शहर में। उनके मां बाप एक एक पाई जोड़ते हैं अपने खून पसीने से। और कुछ लड़के लड़कियां क्या होते हैं, वहां पे जाते हैं बड़े बड़े शहरों में पढ़ने के लिए और प्यार के चक्कर में पड़ जाते हैं और प्यार के चक्कर में पड़कर अपने करियर को बर्बाद कर देते हैं। उनके मां बाप उनको उनके लिए पैसे भेजते हैं पढ़ने के लिए, लेकिन वो क्या करते हैं, वो पैसे लड़की अपनी बॉयफ्रेंड के ऊपर खर्च कर देगी, बॉयफ्रेंड अपने गर्लफ्रेंड के ऊपर खर्च कर देगा। जबकि मां बाप ने वो पैसे तो उनकी पढ़ाई के लिए भेजे थे, लेकिन वो क्या करते हैं, मौज मस्ती और एंजॉय करते हैं। लेकिन जब जैसे जैसे समय गुजरता है ना, और जब वो समय गुजरने के बाद में जब वो जॉब के लिए जाते हैं ना, तब उनको पता चलता है कि हमने समय वेस्ट क्यों किया, अपने अपने हमने अपने करियर का बलिदान क्यों किया इस प्यार के बदले। इसलिए एक बात हमेशा जीवन में ध्यान रखना, आपका प्यार कितना ही सच्चा क्यों ना हो, लेकिन जब गरीबी आती है ना तो वो प्यार भी बदल जाता है। इंसान के जीवन में खुशियां तभी आती है जब उसके घर में पैसा आता है। पैसा नहीं होता है तो समाज, आपके परिवार वाले, आपके मां बाप, आपके बेटा बेटी, आपके दोस्त, कोई भी आपकी इज्जत नहीं करेंगे। जब समय गुजर जाएगा ना, जब आप 35 के बाद में किसी कंपनी में जॉब कर रहे होंगे ना, तो लोग ये नहीं पूछेंगे कि आपकी गर्लफ्रेंड है या नहीं है। लोग यही पूछेंगे आप कितना कमाते हो, क्या मेंटेन करते हो। लोग ये पूछेंगे, लोग ये नहीं पूछेंगे कि आपकी गर्लफ्रेंड है या आपके बॉयफ्रेंड है या आप किससे प्यार करते हो, ये नहीं पूछेंगे। इसलिए प्यार के पीछे जीवन में हमेशा ध्यान रखना, अपने करियर का बलिदान कभी मत करना, वरना आपको बहुत पछताना पड़ेगा।